हेलो स्टूडेंट, मैं पवन ममोरिया उड़ान डिजिटल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं। आज हम केमिस्ट्री जो है उसका chapter halo sorry alcohol phenol and ether discuss करेंगे। इसके ऑब्जेक्टिव हम डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, बहुविकल्प बहुविकल्पीय प्रश्न है। तो पहला उसमें क्वेश्चन है, प्राथमिक एल्कोहल है ethyl alcohol, isopropyl alcohol, isobutyl alcohol और सभी। तो प्राइमरी एल्कोहल की क्या कंडीशन होती है आप जानते हैं कि कार्बन जिस पर फंक्शनल ग्रुप OH अटैच्ड है, अगर वो डायरेक्ट केवल एक कार्बन से अटैच है बाकी हाइड्रोजन है तो ये प्राइमरी एल्कोहल होता है। अगर टू कार्बन आ गए तो सेकेंडरी एल्कोहल होगा और थ्री कार्बन आ गए तो टर्शरी एल्कोहल होगा। अब इथाइल एल्कोहल क्या होता है, C H three C H two O H. तो इसमें अगर हम देखें जहां फंक्शनल ग्रुप जिस कार्बन से अटैच है इस कार्बन को देखें तो इस कार्बन से केवल एक ही कार्बन अटैच है, तो ये वन डिग्री या प्राइमरी एल्कोहल होगा। यहाँ आंसर हमारा होगा ethyl alcohol. Ethyl alcohol primary alcohol है, बाकी isopropyl isobutyl alcohol two degree alcohol होते हैं, सेकेंडरी एल्कोहल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू, निम्न में से कौन नीले लिटमस को लाल कर देता है? Which turns blue litmus into red. तो ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट करने का मीनिंग है कि कौन एसिडिक प्रॉपर्टी रखता है। अब एसिडिक प्रॉपर्टी कौन रखेगा तो आप जानते हैं मिथाइल एल्कोहल, इथाइल एल्कोहल जो है वो तो न्यूट्रल होते हैं, लेकिन फिनॉल जो है उसमें एसिडिक प्रॉपर्टी होती है। तो फिनॉल जो है उसका राइट आंसर है फिनॉल एसिडिक नेचर का होता है और वो ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है एनेस्थेटिक एजेंट के फॉर्म में किसका यूज किया जाता है? तो नॉर्मल हमने एनेस्थेटिक एजेंट क्लोरोफॉर्म को पढ़ा है, C S C L three. निश्चेतक के रूप में हम क्लोरोफॉर्म यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पर क्लोरोफॉर्म ऑप्शन नहीं है। तो उसके बाद जो दूसरा हमारे पास सब्सटेंट है वो होता है ईथर। तो ईथर जो है डायथिल ईथर का यूज निश्चेतक या एनेस्थेटिक एजेंट के फॉर्म में किया जाता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आया हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर है, लुकास अभिकर्मक द्वारा किसका टेस्ट किया जाता है? लुकास रिएजेंट होता क्या है? तो लुकास रिएजेंट आप जानते हैं concentrate HCl and anhydrous ZnCl2 को बोला जाता है, और इसके थ्रू हम किसका टेस्ट कर सकते हैं? ईथर का, एल्डिहाइड का, फिनॉल का, एल्कोहल का। तो आप जानते हैं प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्सरी, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक एल्कोहल का जो टेस्ट है उसके लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? लुकास अभिकर्मक का। तो एल्कोहल जो है उनमें हमको डिस्टिंग्विश्ड करना है, उनमें विभेद करना है, तो हम concentrate HCl and anhydrous ZnCl2 use करते हैं।
जलीय NaOH के साथ कौन क्रिया करेगा? जलीय NaOH मतलब एक्वस सॉल्यूशन ऑफ NaOH है, उससे कौन रिएक्ट करेगा? अब बाकी तीन तो आंसर फिनॉल मतलब अल्कोहल है और एक अकेला फिनॉल है। आप जानते हैं फिनॉल जो है वो एसिडिक नेचर का होता है, इसलिए वो बेस से रिएक्शन करके क्या बनाता है? सॉल्ट बनाता है। तो phenol C six H five O H से रिएक्शन करता है, sorry C six H five O H phenol N A O H से रिएक्शन करता है और क्या बनाता है? सॉल्ट बनाता है। यहाँ से ओ एच और यहाँ से सॉरी यहाँ से ओ एच और यहाँ से एच जाएगा और हमें मिलेगा C six H five O N A, sodium phenoxide plus water. तो ये एक सॉल्ट है, वाटर। तो आप जानते हैं एसिड जो है बेस से रिएक्शन कर सॉल्ट एंड वाटर फॉर्म करता है। तो sodium phenoxide is formed by phenol with NaOH। Liebermann nitroso परीक्षण कौन देता है? अब इसमें से हमारे पास लीबरमैन नाइट्रोसो टेस्ट कौन देगा? Phenol, methyl alcohol, ethyl alcohol या फिर डायमेथिल ईथर। तो ये तीनों तो नहीं देते। फिनॉल के लिए लीबरमैन नाइट्रोसो टेस्ट किया जाता है, याद रखेंगे। तो Liebermann nitroso test given by phenol. Next question, alcohol को विरूपित करने के लिए हमारे पास जो प्रॉपर इथाइल अल्कोहल होता है उसका यूज हम ड्रिंकिंग के लिए करते हैं, हम मतलब लोग करते हैं। उसको डीनेचर करने के लिए, उसकी प्रॉपर्टी की लोग उसका यूज ड्रिंक में नहीं करें, तो उसमें हम क्या मिक्स करते हैं, आपसे ये क्वेश्चन पूछा है। तो आप जानते होंगे मिथाइल अल्कोहल जो है वो पॉइजनस होता है और इसका यूज हम किस में किया करते हैं, डीनेचर के लिए, अल्कोहल को डीनेचर करने के लिए करते हैं। तो अल्कोहल को विरूपित करना, विरूपित करना मतलब उसको पीने योग्य नहीं रहने देना, ऐसा करने के लिए हम मिथाइल अल्कोहल यूज करते हैं। मैथिलेटेड स्प्रिट आपने पढ़ा होगा, तो उसके लिए हम मिथाइल अल्कोहल यूज करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। नेक्स्ट जो लास्ट क्वेश्चन था, C H three O C two H five क्या है, आपको बताना है क्या है। ये एस्टर है, अल्कोहल है, सिंपल ईथर है, मिक्स ईथर है। आर ओ आर जो है उसको हम बोलते हैं सिंपल ईथर, ये है सिंपल ईथर। पर अगर हमारे पास आर ओ आर डैश आता है then it is called mix ether. तो ये एक प्रकार का मिक्स ईथर है, इसमें दोनों अल्काइल ग्रुप अलग अलग, एक मिथाइल एक इथाइल ग्रुप है। तो अल्काइल ग्रुप अगर अलग अलग है then it is called mix ether. तो ये किसका एग्जाम्पल है, मिक्स ईथर का। ये मेरे पास जो क्वेश्चन थे उनका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम। फिल इन द ब्लैंक्स, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। सीरे से डैश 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 बनाया जाता है, तो सीरे से हम इथाइल अल्कोहल बना सकते हैं। मोलेसेस से हम क्या बना सकते हैं, ethyl alcohol. C two H five O H को हम क्या कर सकते हैं, प्रिपेयर कर सकते हैं मोलेसेस से। तो इसका आंसर है C two H five O H.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिनॉल का स्वभाव कैसा होता है? अभी बताया था मैंने, फिनॉल NaOH से रिएक्शन करता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। तो एसिडिक इन नेचर होता है, अम्लीय स्वभाव रखता है फिनॉल, अम्लीय। तो याद रखेंगे फिनॉल का जो कैरेक्टर होता है वो अम्लीय है, एसिडिक है। एथिल अल्कोहल के पीने से क्या होता है? तो drinking of ethyl alcohol has dash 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 effect, उससे नशा होता है, एडिक्टिव होता है ये, तो एडिक्टिव नेचर का होता है और नशा होता है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, परिशुद्ध अल्कोहल में dash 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 percent ethyl alcohol होता है। Absolute alcohol has dash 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 ethyl alcohol. Absolute alcohol क्या होता है आपको पता होना चाहिए। एब्सोल्यूट अल्कोहल कितने परसेंट अल्कोहल होता है? तो 95.5% ALCOHOL ETHYL ALCOHOL होता है, मतलब एब्सोल्यूट अल्कोहल में 95.5% होता है। इसी को रेक्टिफायर स्पिरिट भी बोलते हैं, रेक्टिफायर स्पिरिट याद रखेंगे। सॉरी परिशुद्ध बोला है, सॉरी सॉरी परिशुद्ध बोला है तो एब्सोल्यूट बोला है तो एब्सोल्यूट में तो 100% इथाइल अल्कोहल होता है, रेक्टिफायर जो होता है उसमें 95.5% होता है। तो याद रखेंगे परिशुद्ध अल्कोहल में 100% इथाइल अल्कोहल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खालिस्तान के कारण अल्कोहल जो है उसका क्वथनांक उच्च होता है। Boiling point of alcohol is high due to dash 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 bond. आप जानते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड जो होता है उस हाइड्रोजन बॉन्ड के कारण ये जो हमारा अल्कोहल है वाटर में डिसॉल्व करता है, और दूसरा ये इसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो भी हाई होता है। तो अल्कोहल इसका आंसर होगा, सॉरी हाइड्रोजन बॉन्ड इसका आंसर होगा अल्कोहल के बॉइलिंग पॉइंट हाई होने के कारण। तो ये हमारा जो क्वेश्चन है उनका आंसर है इथाइल अल्कोहल एसिडिक सेडेटिव बोलते हैं उसको, 100% pure and hydrogen bond. Next है मैच द कॉलम। ये कॉलम जो है मैच द कॉलम बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें से एक दो क्वेश्चन आने के चांसेस है। कास्ट स्पिरिट सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है कास्ट स्पिरिट, तो किसको बोलते हैं कास्ट स्पिरिट? हमारा आंसर होगा मिथाइल अल्कोहल कास्ट स्पिरिट होती है। शराब या स्पिरिट ऑफ वाइन किसको बोलते हैं? तो इथिल, इथाइल अल्कोहल होता है, एथिल अल्कोहल होता है, स्पिरिट शराब बोलते हैं, वाइन, वाइन की आत्मा, स्पिरिट ऑफ वाइन। कार्बोक्सिलिक अम्ल किसको कहा जाता है? तो फिनॉल को कार्बोक्सिलिक अम्ल कहा जाता है, याद रखेंगे। अति ज्वलनशील पदार्थ, और अति ज्वलनशील पदार्थ जो है वो ईथर होते हैं, और सीरा जो है उसको हम शर्करा के विलयन से प्राप्त कर सकते हैं।
तो caste spirit methyl alcohol important question हो सकता है, याद रखेंगे। Spirit of wine ethyl alcohol, carboxylic अम्ल फिनॉल को कहा जाता है। और ये जो अति ज्वलनशील पदार्थ है उसके फॉर्म में हम किसका यूज करते हैं, ईथर का। सीरा जो है, मोलेसेस जो है वो शर्करा विलयन बनता है, उससे शर्करा का विलयन होता है। इसको इंग्लिश में हम डिस्कस करते हैं। वुड स्पिरिट किसको बोलते हैं, वुड स्पिरिट्स वाली, वुड स्पिरिट मिथाइल एल्कोहल होता है, तो मिथाइल एल्कोहल वुड स्पिरिट के फॉर्म में होता है। जब पहला आंसर होगा। वाइन या स्पिरिट ऑफ वाइन किसको बोलते हैं, इथाइल एल्कोहल को बोलते हैं, शराब की आत्मा। कार्बोक्सिलिक एसिड फिनॉल होता है, C six H five O H, याद रखेंगे, इसको कार्बोक्सिलिक एसिड भी बोलते हैं हम। अल्ट्रा फ्लेमेबल, तो कौन बहुत ज़्यादा फ्लेमेबल होता है, तो ईथर होते हैं फ्लेमेबल। और लास्ट है मोलेसेस, शुगर सॉल्यूशन को मोलेसेस भी कहा जाता है। नेक्स्ट है वन वर्ड या sentence, sent one answer in one sentence. पहला क्वेश्चन है परिशोधित अल्कोहल क्या है, तो ये परिशोधित वो परिशुद्ध था, तो परिशोधित का मीनिंग बताया था मैंने 95.5% इथाइल एल्कोहल, इतना इथाइल एल्कोहल होना चाहिए, प्लस 4.5% वाटर एच टू ओ, ये होता है परिशोधित अल्कोहल। इंपॉर्टेंट है ये। हल्के इंजन में ईंधन के रूप में प्रयुक्त अल्कोहल, अल्कोहल का अगर फ्यूल के फॉर्म में हम यूज करते हैं then alcohol is called power alcohol. कौन सा अल्कोहल? पावर अल्कोहल। तो पावर अल्कोहल होता है, पावर अल्कोहल बोलते हैं। मोनोहाइड्रिक अल्कोहल के एनहाइड्रिक को क्या कहते हैं? What is anhydric of monohydric alcohol is called? तो मोनोहाइड्रिक अल्कोहल क्या होता है, मोनोहाइड्रिक अल्कोहल को क्या कहते हैं? What is the anhydric of monohydric alcohol? Monohydric alcohol C two H five O H write कर लिया, C two H five O H write कर लिया, और इससे अगर वाटर मॉलिक्यूल बाहर हो जाए then it is called anhydric, anhydric of monohydric alcohol. तो एनहाइड्रिक का मतलब वाटर मॉलिक्यूल हटाना है, तो इससे क्या फॉर्म होगा वो इनडायरेक्टली ये पूछना चाह रहा है। तो ईथर का फॉर्मेशन होता है C two H five O C two H five, तो डाइएथिल ईथर या ईथर फॉर्म होता है। तो याद रखेंगे कि monohydric, what is anhydric of monohydric alcohol, तो मोनोहाइड्रिक अल्कोहल का एनहाइड्रिक जो है वो होता है ईथर। हिंदी में थोड़ा सा गलत लिखा गया है, एनहाइड्राइड को क्या, हाँ ठीक है, एनहाइड्राइड को क्या कहते हैं, तो ईथर कहते हैं।
क्वेश्चन फर्मेंटेशन से पूछा है, फर्मेंटेशन की रिएक्शन में होता क्या है? तो फर्मेंटेशन का आपको रिएक्शन भी आना चाहिए। ग्लूकोज का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, वन व्हाट हैपन व्हेन में पूछा जाएगा। C six H twelve O six glucose है, इसका फर्मेंटेशन होता है जाइमेज के प्रेजेंट में। जाइमेज एंजाइम होता है, कहाँ होता है ये? ईस्ट सेल में। तो इस सेल में जाइमेज होता है। ये जो हमारा ग्लूकोज है उसको काय में कन्वर्ट करता है बेटा? कन्वर्ट करता है ये इथाइल एल्कोहल में। Ethyl alcohol C two H five O H, इसके कितने मॉलिक्यूल बनेंगे अगर आपको याद है तो टू मॉलिक्यूल और प्लस में ट्वाइस सी ओ टू। तो आपसे पूछा कौन सी गैस जनरेट होती है, तो सी ओ टू गैस जनरेट होती है। आंसर सी ओ टू होगा, याद रखेंगे सी ओ टू जनरेट होती है। और ये रिएक्शन भी याद रखनी है, व्हाट हैपन में व्हेन में पूछा जाता है, what happen when glucose is fermentized. तो ग्लूकोज का जब फर्मेंटेशन होता है तो क्या होगा? एथाइल एल्कोहल के टू मॉलिक्यूल और टू मॉलिक्यूल सी ओ टू के जनरेट होंगे। फिनॉल नीले लिटमस को, तो फिनॉल में एसिडिक कैरेक्टर है तो फिनॉल नीले लिटमस को रेड कर देता है, ठीक है, लाल कर देता है। यहीं पर अगर एल्कोहल का क्वेश्चन आएगा तो हम लिखेंगे लिटमस के प्रति उदासीन होता है, न्यूट्रल होता है किसके लिए? लिटमस के लिए। फर्स्ट 95.5% ethyl alcohol, power alcohol, ether, carbon dioxide और रेड। तो ये छोटा सा एक टॉपिक था हमारा अल्कोहल पर। आपको हमारा सेशन कैसा लगा हमें बताएं कमेंट करके। Thank you.